नमस्कार, आप देख रहे हैं इकोनॉमी का हिसाब किताब और मैं हूं Aunindyo Chakravarty. आज मैं बात करूंगा RBI यानी कि Reज़र्व बैंक of India के एक नए प्रपोजल का। और वो प्रपोजल क्या है? वो प्रपोजल ये है कि बड़े-बड़े उद्योगपति, बड़े-बड़ी कंपनियां, इनको भी बैंक खोलने की इजाजत मिलनी चाहिए। ये पिछले इक्यावन सालों से अलाउड नहीं है। बड़ी कंपनियों को बैंक खोलने की इजाज़त नहीं है। जो दूसरे बिजनेस करते हैं, बड़ी बिजनेस करते हैं, उनको बैंक खोलने की इजाज़त नहीं है। लेकिन अब RBI कह रही है कि ये होना चाहिए। ये निजीकरण की बात जो हम कुछ दिनों से सुन रहे हैं, बैंक, सरकारी बैंकों के निजीकरण की बात, उससे एक कदम आगे है। अगर आप किसी सरकारी बैंक में काम करते हैं, आप लोग बातचीत करते होंगे चाय के टाइम, कभी-कभी खाना खाते हुए अपने कॉलीग लोगों से कि अगर हमारा बैंक भी प्राइवेटाइज हो गया, इनकी इसकी निजीकरण हो गई, तो हमारे नौकरी का क्या होगा। बहुत लोगों को डर है कि जैसे पीएमसी बैंक फेल हो गया, Yes Bank में प्रॉब्लम हुआ है, अभी-अभी आप देखिए कि Lakshmi Vilas Bank में प्रॉब्लम हुआ है। इन सब प्रॉब्लम के चलते क्या हमारा पैसा जो सरकारी बैंक में हमने रखा है वो अगर किसी प्राइवेट सेक्टर को दे दिया जाए तो क्या वो पैसा सुरक्षित है? वो तो आप बात छोड़िए, RBI वो सुरक्षित होने की बात तो कह नहीं रही है, उसके आगे जा रही है, कह रहे कि बड़ी कंपनियां अपना बैंक खोल सकती है। इसका असर हमारी इकोनॉमी में बुरा होगा और जो अमीर गरीब का फासला है वो और भी बढ़ेगा। इसी का हिसाब लगाएंगे आज के इस एपिसोड में। जब मैं छोटा था तब मैं सोचता था कि बैंक इसलिए होते हैं क्योंकि जो हम पैसा हमारे पास होता है वो कोई चोर आकर हमारे घर से उठाकर ना ले जाए, इसलिए हम बैंक में सुरक्षित रखते हैं, इसलिए बैंक होते हैं। तो आप सोचिए कि मैं कितना हैरान हुआ होगा जब मुझे पता चला कि बैंक से ब्याज भी मिलता है। एक तो वो हमारा पैसा सुरक्षित रख रहे हैं, उसके पैसे भी दे रहे हैं। बहुत देर बाद जब मुझे अकल आई तब मुझे समझ आया कि बैंक अगर हमार हमसे डिपॉजिट लेकर हमको ब्याज देते हैं तो वही पैसा फिर वो उद्योगों को, कारोबारियों को लोन में देते हैं, उनसे ज़्यादा ब्याज लेते हैं। और ये जो गैप होता है, जो ब्याज वो हमें दे रहे हैं और जो ब्याज वो लोन पर ले रहे हैं, इसी से बैंक का मुनाफा होता है और इसीलिए बैंकिंग बिजनेस चलता है। तो खैर ये तो हुआ बैंक के बिजनेस की बात, लेकिन अगर मैं पूरे अर्थव्यवस्था के तरफ से देखो तो बैंक एक बहुत महत्वपूर्ण इंस्टीट्यूशन होता है अर्थव्यवस्था में। वो क्यों? क्योंकि हमारी बचत हो, कहीं पे भी जो बचत हो रही है वो पैसा बैंक लेता है, इकट्ठा करता है और उसको उद्योगपतियों को, कारोबारियों को, सरकार को लोन देता है। हम लोगों को भी पर्सनल लोन उससे मिलता है ताकि हम घर खरीद सकें, गाड़ी खरीद सकें। और इसी को कहा जा सकता है कि जो सोया हुआ पैसा है, हमारे बैंक में सोया हुआ पैसा है या फिक्स डिपॉजिट में सोया हुआ पैसा है जो किसी काम पे नहीं लगाया जा रहा है, उसको जीता जागता पूंजी में बदला जा सकता है, जो कि उत्पादक पूंजी है, उसमें बदलता है एक बैंक। तो आप समझ सकते हैं कि बैंक पर कंट्रोल करना कितना बड़ा फायदेमंद चीज हो सकता है किसी भी कारोबारी के लिए। और इसीलिए 1969 के बाद जब बैंकों का राष्ट्रीयकरण हुआ, प्राइवेट बैंक होते थे, 14 बड़े कमर्शियल बैंकों का इंदिरा गांधी ने नेशनलाइजेशन कर दिया। उसके बाद से कहा गया है कि कोई भी बड़ा पूंजीपति, कोई भी बड़ा कारोबारी, कोई भी बड़ा कंपनी जिसका कोई और बिजनेस हो, वो बैंक नहीं चला सकता। 1990s तक तो खैर प्राइवेट बैंक थे ही नहीं, वो बंद हो गए थे। अब उसके बाद भी जब प्राइवेट बैंक खोले जाने की लाइसेंस दे, दिए जाने लगे, तब भी कहा गया कि आपका अगर कोई दूसरा बड़ा बिजनेस है आप बैंक नहीं खोल सकते। क्यों? इसका एक सिंपल कारण है कि आप सोचिए कि अगर मैं एक उदाहरण देता हूं कि एक ब्रिज बनने का एक टेंडर खोला जा रहा है, हाँ, चार कंपनियां हैं, टेंडर वो प्रेजेंट करेंगे कॉन्ट्रैक्ट के लिए, और एक के पास एक बैंक है। अब आप सोचिए कि ब्रिज बनाने के लिए जितना पूंजी की ज़रूरत होती है वो किसी भी कंपनी के पास नहीं होगा, अपने पास नहीं होगा। तो क्या होता है, वो लोन लेते हैं बैंक से। अगर इनमें से एक कंपनी के पास अपना बैंक है तो क्या होगा, उनको पता होगा कि हमें तो आसानी से लोन मिल जाएगा, सस्ते में लोन मिलेगा, दूसरों को अगर 10% में लोन मिल रहा है तो हमको 8% में मिल जाएगा। तो इसके चलते क्या होगा, वो टेंडर में जब प्रेजेंट करेंगे अपना, वो थोड़ा सा पैसा कम दिखा सकते हैं, खर्च कम दिखा सकते हैं और कॉन्ट्रैक्ट उनको मिल जाएगा। और सीधी बात है, जिसके पास पूंजी है वो कंपटीशन में आगे निकल जाएगा। और बैंक की पूंजी एक बहुत ही बड़ी पूंजी है जिससे लोन लेना आसानी से, अगर आप सक्षम हैं, अगर लोन ले सकते हैं सक्षम तरीके से, तो फिर आपको फायदा है। इसीलिए किसी भी बड़े कॉर्पोरेट जो कोई भी दूसरा बिजनेस चलाता हो, वो अगर बैंक को कंट्रोल कर ले तो वह या तो वो अपने आप को लोन देगा या किसी अपने दोस्त को लोन देगा, इसका डर लगा रहता है। और इसीलिए इसको बंद किया गया था इक्यावन साल पहले। और जब 1990s में प्राइवेट बैंक को अलाउ भी किया गया तब भी इसको अलाउ नहीं किया गया है। हैरान करने वाली बात है कि ये मैं नहीं कह रहा हूं या ये पुरानी बात नहीं है, RBI की कमेटी की अपनी रिपोर्ट आप देखिए कि इस पेज पे लिखा हुआ है कि उन्होंने एक्सपर्ट्स को की सलाह ली।
और उनमें से एक को छोड़कर, एक्सेप्ट वन, एक को छोड़कर बाकी सभी ने कहा कि बड़े कॉरपोरेट, बड़े इंडस्ट्रियल हाउस को बैंक का लाइसेंस नहीं देना चाहिए, उनको बैंक खोलने की अनुमति नहीं होनी चाहिए, क्योंकि वो इसका गलत फ़ायदा उठा सकते हैं और इसका गलत फ़ायदा उठा के वो अपने कंपनी का फ़ायदा पहुंचा सकते हैं। साथ में एक और चीज़ है कि क्या हो सकता है, वो अगर उनका बिजनेस कहीं और फेल हो रहा है तो उसका जो फेल बिजनेस का इन्फेक्शन बैंक पे भी आ सकता है, इसका भी डर है। और उन्होंने ये भी कहा कि हमारे देश में जो प्राइवेट कंपनियां हैं उनमें कॉर्पोरेट गवर्नेंस यानी कि ट्रांसपेरेंसी, पारदर्शिता कम है और इसके चलते अगर आप बड़े कंपनियों को बैंक खोलने की इजाज़त दे देंगे तो क्या होगा कि पब्लिक का पैसा धन्ना सेठ के हाथ में आ जाएगा। और इसीलिए ज़्यादातर सलाहकारों ने एक को छोड़कर इसके खिलाफ बोला है। फिर भी इस कमेटी ने कहा है कि बड़ी कंपनियों को, बड़े पूंजीवादियों को बैंक खोलने की इजाज़त होनी चाहिए। एक और चीज़ इस कमेटी ने कहा है, अभी तक अगर कोई भी प्रोमोटर बैंक चालू करता है तो क्या होता है, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर होल्डिंग उनका 15% हो सकता था। 15% मतलब है कि अगर बोर्ड, हर एक कंपनी के एक बोर्ड ऑफ डायरेक्टर होता है जो तय करते हैं कि कंपनी करेगा क्या, है ना। बोर्ड में अगर आपके पास 15% शेयर है तो आप 7 में से एक डायरेक्टर आप ले सकते हैं, एक डायरेक्टर का सीट आपके पास होगा। अब RBI की एक कमेटी क्या कह रही है कि ये लिमिट 26% तक कर देना चाहिए। जो 15% का लिमिट है 26, यानी बोर्ड में अगर 4 लोग हैं उनमें से एक प्रोमोटर के पास, समझ लीजिए आप, एक है कि बड़े इंडस्ट्रियल हाउस को कहा जा रहा है कि आप बैंक खोल लीजिए और उस बैंक पर भी कंट्रोल पहले अगर कम था 15% शेयर पे, 26% पर आपका कंट्रोल और भी बढ़ेगा। हाँ, ये कमेटी कह रही है कि कुछ कानून बदल दीजिए ताकि बैंक को आप उसको कंट्रोल कर सके कि वो किसी गलत फायदा ना उठाए। लेकिन आप आज RBI होकर भी गलत फायदा उठाने वाले बैंकों पर तो कुछ नहीं कर पाए। Yes Bank हो, आईएलएनएफएस हो, पीएमसी बैंक हो और अभी Lakshmi Vilas Bank हो, सभी में वही गड़बड़ हुआ है, वही धांधली हुई है। फिर आप कैसे कह रहे हैं कि कुछ कानून बदलने से बड़े उद्योगपति चुपचाप बैठकर बैंक ही सिर्फ चलाएंगे और उसका कोई फायदा नहीं उठाएंगे? आखिर आज हमारे देश में जो खराब लोनों का प्रॉब्लम है वो इन लोगों के लिए ही है ना। जिन लोगों ने ये प्रॉब्लम क्रिएट किया है उन्हीं को दिया जा रहा है रसगुल्ला और लड्डू। तो आप समझिए कि पैसा हमारा, फायदा किसका? धन्ना सेठ का। ये जो नया प्रपोजल आ रहा है, आप अगर गोदी मीडिया के चैनल देखेंगे, खैर उन्होंने शायद कवर ही नहीं किया होगा, लेकिन अगर आप न्यूज़पेपर भी देखेंगे उनको कहा जाएगा, कहा जा रहा है कि ये बहुत बड़ा बैंकिंग रिफॉर्म है, ये होना चाहिए था, बहुत बड़ा है। गोदी मीडिया आपको सच नहीं बताएगी, गोदी मीडिया इसकी असलियत असलियत आपको नहीं बताएगी। मैं बता रहा हूं, इस वीडियो में बता रहा हूं, NewsClick आपको बता रहा है, और इसलिए आप इसको जरूर शेयर कीजिए, लोगों तक पहुंचाइए ये सच। आज का एपिसोड यहीं तक।